हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग GK gs के मोस्ट 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यू question को कवर करेंगे, जो कि बहुत सारे ऐसे प्रतियोगी परीक्षाएं हैं जहां पर ये सभी question जो है और बार बार रिपीट होते हैं। ठीक है, तो यदि आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जैसे रेलवे, ssc, MTS, CGL, Bihar पुलिस, NTPC, SSC GD, Jharkhand पुलिस या फिर आर्मी या फिर किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे वही सभी question बताए जाएंगे जो कि एग्जाम्स में बार बार रिपीट हुए। ठीक है, तो चलिए टाइम को वेस्ट न करते हुए आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। और पहला प्रश्न फ्रेंड जो कि आपके स्क्रीन पर है कि भारत में सर्वाधिक दूध उत्पादन करने वाली बकरी कौन सी है। दोस्तों भारत में सबसे अधिक दूध कौन सा बकरी देती है, ये आपसे question में पूछा गया है। ठीक है, ऑप्शन ये है जन जमुनापरी, ऑप्शन बी है बर्बरी, ऑप्शन सी है ब्लैक बंगाल या ऑप्शन डी बीटल। तो दोस्तों भारत में सबसे अधिक दूध उत्पादन करने वाली बकरी की बात करें तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा जमुनापरी, जो कि सबसे अधिक दूध उत्पादन करती है। दोस्तों यहाँ पे टॉप ट्वेंटी question बताया जाएगा, जिसमें से आपको बताना है कि आप 20 question में से आप कितने question ऐसे हैं जिसका आंसर जो है वो आप पहले से जान रहे हैं। ठीक है, आप अपना स्कोर जो है वो लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखेगा। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष हाथी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है। दोस्तों प्रत्येक वर्ष जो है हाथी महोत्सव है मनाया जाता है, ये कौन सा शहर में मनाया जाता है। ठीक है, तो दोस्तों ये जो हाथी महोत्सव है ये जयपुर में मनाया जाता है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। बात करें दोस्तों इस महोत्सव में क्या होता है, तो इसमें दोस्तों हाथियों को जो है वो सजा सजा कर लाया जाता है। ठीक है, महोत्सव में। और ये कब मनाया जाता है, तो मार्च में मनाया जाता है या फिर होली में। ठीक है, अगला प्रश्न है कि तोमर राजपूतों द्वारा बनाया गया किला राज पिथौरा कहाँ है। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट question है कि जो तोमर राजपूतों द्वारा बनाया गया किला था पिथौरा, ये कौन सा शहर में स्थित है, कहाँ पर स्थित है, तो ये दिल्ली में स्थित है। ठीक है, ऑप्शन ये सही आंसर होगा, हमारे भारत देश की राजधानी दिल्ली में स्थित है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत कब हुई। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट question दोस्तों कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की जो शुरुआत हुई थी ये कौन से ईस्वी में हुई थी, तो 1969 यानी उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में इस पुरस्कार की शुरुआत हुई थी। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भगत आंदोलन निम्नलिखित में से किस जनजाति से संबंधित है। दोस्तों ये जो भगत आंदोलन है वो इनमें से कौन सा जनजाति से संबंधित है, बिरहोर, कोल, संथाल या फिर भील। तो सही उत्तर दोस्तों हो जाएगा भील जनजाति से संबंधित है। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। यदि बात करें दोस्तों 2011 के जनगणना के अनुसार देखा जाए तो भारत की जो सबसे बड़ी जनजाति है वो भील जनजाति है। ठीक है, तो आपसे question में यदि पूछा जाए कि भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है, तो सही उत्तर जो है वो भील जनजाति हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि एलिफेंटा की गुफाएं मुख्य रूप से किस वंश से संबंधित है? दोस्तों ये जो एलिफेंटा की गुफाएं हैं ये मुख्य रूप से देखा जाए तो राष्ट्रकूट वंश से संबंधित है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। कई बार ये question एग्जाम में पूछा गया दोस्तों, यहाँ पे जितने भी question बताए जा रहे हैं ये सभी question बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? दोस्तों ये जो केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये मैसूर में स्थित है। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्राचीन भीमा देवी मंदिर किस राज्य में है? दोस्तों आपको बताना है कि ये जो प्राचीन भीमा देवी मंदिर है यह भारत के कौन से राज्य में स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट question है। तो यह भारत के हरियाणा राज्य में स्थित है। ऑप्शन ये सही उत्तर हो जाएगा इस question का। अगला प्रश्न है कि तेरहन ताली नृत्य किस प्रदेश की नृत्य है? दोस्तों ये जो तेरहन ताली नृत्य है ये कौन से प्रदेश के एक मुख्य नृत्य है, ये आपसे question में पूछा गया है, ठीक है। तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान की बात करें दोस्तों तो यह क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए तो भारत का जो सबसे बड़ा राज्य है वो राजस्थान ही है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से गुफाएं महाराष्ट्र में नहीं है? दोस्तों काफ़ी अभी भी आई question है कि इनमें से कौन सा गुफा है जो कि महाराष्ट्र में नहीं है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो भंज की गुफाएं हैं ये भी महाराष्ट्र में, ठीक है। बेडसा की गुफाएं भी महाराष्ट्र में है, एलोरा की गुफाएं भी महाराष्ट्र में। एलोरा की गुफा की बात करें तो यह भारत की सबसे बड़ी गुफा है, ठीक है। और दोस्तों लेकिन ये जो बाघ की गुफाएं हैं ये महाराष्ट्र में नहीं, ये कौन सा राज्य में स्थित है दोस्तों? तो ये मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है। कौन सा राज्य में? तो मध्य प्रदेश में। अगला प्रश्न है कि ब्लैक पेगोड़ा किस प्रदेश में स्थित है? दोस्तों जो ब्लैक पेगोड़ा है ये कौन सा प्रदेश में स्थित है? तो सही उत्तर हो जाएगा उड़ीसा राज्य में, ठीक है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय बौद्ध अध्ययन संस्थान कहाँ स्थित है? दोस्तों ये जो केंद्रीय बौद्ध अध्ययन है संस्थान जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा लद्दाख, ठीक है। सही उत्तर हो जाएगा लद्दाख। दोस्तों यदि आप किसी भी एग्जाम से तैयारी कर रहे हैं तो एक बार एग्जाम में जाने से पहले इन सभी question को जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मैत्री मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों आपको बताना है कि जो मैत्री मंदिर है ये कौन सा राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा मैत्री मंदिर जो है वो पुदुचेरी में स्थित है। ऑप्शन नंबर ये सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत का सबसे बड़ा मंदिर कौन सा है? दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट question है कि भारत की सबसे बड़ा मंदिर की बात करें तो राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों रंगनाथ स्वामी मंदिर, जो कि भारत की सबसे बड़ी मंदिर है।
अगला प्रश्न है कि पाकिस्तान में एकमात्र स्वामी नारायण मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों पाकिस्तान जो कि हमारा पड़ोसी देश है, वहाँ पर एक मंदिर स्थित है स्वामी नारायण मंदिर, ये कहाँ पर स्थित है ये आपसे question में पूछा गया, ठीक है। तो ये कराची में स्थित है, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। यदि बात करें कि पाकिस्तान की राजधानी कहाँ है तो इस्लामाबाद जो है दोस्तों वो पाकिस्तान की राजधानी है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पंचमहल कहाँ स्थित है? दोस्तों आपको बताना है कि जो पंचमहल है ये कहाँ पर स्थित है, तो ये फतेहपुर सिकरी में स्थित है, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जितने भी question बताए जा रहे हैं ये सभी question अच्छे लेवल के एग्जाम्स में question पूछे गए, ठीक है, या फिर वो हाई लेवल के एग्जाम्स हो या फिर किसी भी लेवल के एग्जाम्स हो, सभी एग्जाम्स में ये सभी question किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। अगला प्रश्न है कि भारत में बनी पहली रंगीन फिल्म कौन सी थी? दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट question है, यहाँ से बहुत सारे question एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। यदि बात करें भारत में बनी पहली रंगीन फिल्म की बात करें तो किसान कन्या जो दोस्तों ये भारत में बनी पहली रंगीन फिल्म थी। यदि आपसे question में पूछा जाए कि भारत में जो पहला फिल्म बना था ब्लैक एंड व्हाइट यानी ये कौन सी फिल्म थी, तो राजा हरिश्चंद्र, ठीक है, राजा हरिश्चंद्र भारत की पहली फिल्म थी। ये फिल्म कब रिलीज हुआ था दोस्तों, तो 1913 ईस्वी में, ठीक है। यदि आपसे question में पूछा जाए कि भारत में पहली बोलती फिल्म कौन थी, तो आलम आरा जो है यह भारत की पहली बोलती फिल्म थी। ये जो फिल्म है दोस्तों ये 14 मार्च 1931 ईस्वी को, ठीक है, 1931 ईस्वी को ये जो फिल्म है रिलीज हुआ था आलम आरा। तो यहाँ से आपको तीनों इंपॉर्टेंट question आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि मुस्लिम तीर्थ स्थल गलियाकोट किस प्रदेश में है? दोस्तों ये जो मुस्लिम तीर्थ स्थल गलियाकोट है ये कौन सा प्रदेश में है, तो ये राजस्थान में है। ऑप्शन ये सही आंसर होगा, आपको ये याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत का सबसे बड़ा संग्रहालय कौन सा? दोस्तों भारत के सबसे बड़ा संग्रहालय की बात करें तो भारतीय संग्रहालय जो कि कोलकाता में स्थित है, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि शून्य का आविष्कार किसने किया था? दोस्तों आपको बताना है कि जो शून्य का आविष्कार है वो किसके द्वारा किया गया था। इस question का आंसर दोस्तों आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखेगा कि शून्य का जो आविष्कार है वो किसके द्वारा किया गया था, ठीक है। और आप 20 question में से कितने question का जो आंसर है वो सही सही कर पाए, प्लीज ईमानदारी पूर्वक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा। और इसी तरह और भी इंपॉर्टेंट question जानने के लिए दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों इस चैनल से उन्हीं सभी question को कवर कराया जाएगा जो कि बहुत सारे इंपॉर्टेंट एग्जाम होते हैं, जो बहुत सारे प्रतियोगी परीक्षाएं होते हैं जहां पर ये सभी question पूछे जाते हैं, उन्हीं सभी question को कराया जाएगा, ठीक है। तो जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिर मिलेंगे हम लोग किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।